हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम जब गार्डनिंग करते हैं तो कई तरह के पॉट्स हम अपने गार्डन में इस्तेमाल करते हैं। तो उन पॉट्स को किस तरह से इस्तेमाल करना है अपने गार्डनिंग में स्मार्टली, वो मैं आपको बताऊंगी। जैसे कि प्लास्टिक के, मिट्टी के, सीमेंट के, सेरेमिक के, इस तरह के पॉट हम इस्तेमाल करते हैं। बट उनको किन, किस तरह से इस्तेमाल करना है, हर प्लांट के अपना एडवांटेज भी है, डिसएडवांटेज भी है, तो वो मैं सब आपको बताऊंगी। अगर तो आप टेरेस गार्डनिंग कर रहे हैं तो प्लास्टिक के पॉट बेस्ट रहते हैं। वो इसलिए क्योंकि प्लास्टिक के पॉट वेट में थोड़े हल्के होते हैं और मिट्टी और सीमेंट के गमले थोड़े भारी होते हैं, तो टेरेस में इसका ज़्यादा वज़न नहीं पड़ता। और बट इसको स्मार्टली यूज़ करना है आपको। और जैसे कि ये आपके प्लास्टिक के पॉट होते हैं, इनमें जल्दी से मिट्टी सूखती नहीं है, पानी जल्दी सूखता नहीं है। तो इसमें इसी तरह के प्लांट्स लगाइए जिनको पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो आपके प्लांट अच्छे चलेंगे क्योंकि इसमें नमी बनी रहेगी प्लांट की जड़ों में। उसी तरह आ, मिट्टी के पॉट में उस तरह के प्लांट लगाइए। वैसे बेस्ट मिट्टी के पॉट रहते हैं क्योंकि इसमें पोर्स होते हैं तो जल्दी मिट्टी सूख जाती है। मगर आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो कि इसमें ऐसे प्लांट लगाइए जिनके, जिनको पानी की कम ज़रूरत हो, तो ये जल्दी पानी सोख लेगा, तो इससे प्लांट की जड़ें सही रहेंगी। ऐसे ही ये सीमेंट के प्लांटर भी रहते हैं ठीक, क्योंकि इसमें इसमें भी जल्दी पानी सूख जाता है। तो इसमें भी मैंने इसलिए कलांचों के लगा रखे हैं प्लांट, क्योंकि इनको भी पानी की कम ज़रूरत होती है। तो मिट्टी के और सीमेंट के प्लांटर में आप वही प्लांट लगाइए जिनको पानी की कम ज़रूरत है, तो उससे क्या होगा, उनका अच्छी ग्रोथ होगी उन प्लांट्स की और आपके प्लांट ख़राब भी नहीं होंगे। अगर इन्हीं प्लांट को आप सीमेंट के पॉट में लगाएंगे और जिससे उनके पानी जल्दी सूखेगा नहीं और उससे आपके प्लांट ख़राब होने शुरू हो जाएंगे। तो प्लांट के चॉइस भी आप प्लांट प्लांट को देखकर प्लांटर की चॉइस करिए स्मार्टली, आपके प्लांट अच्छे चलेंगे। अब देखिए, इस प्लांट को पानी की थोड़ी कम ज़रूरत थी तो मैंने इसको सेरेमिक के पॉट में, जेड प्लांट हो गया आपका, एग्लोनिमा हो गया, ये सब आप मिट्टी के पॉट में लगाइए तो बहुत अच्छे से चलेंगे। और इसी तरह से मैंने ये छोटे छोटे चाय के कुल्हड़ होते हैं, वो भी मिट्टी के बने हुए होते हैं, उनमें मैंने अगेव प्लांट की कुछ बेबीज़ लगाए थे, वो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। ये देखिए, क्योंकि अगेव को भी पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है, तो इसमें मिट्टी हमेशा ड्राई साइड में रहती है, तो जिससे इसके प्लांट की जड़ों को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। तो आप इस तरह से अपने प्लांट, और एक सेरेमिक प्लांटर भी होते हैं, उनमें भी जल्दी पानी सूखता नहीं है, जैसे प्लास्टिक के पॉट होते हैं।
तो इन प्लास्टिक के पॉट और सेरेमिक के पॉट में आप हमेशा वेल ड्रेन सॉइल बनाइए, जिससे कि पानी डालो और फटाफट वो ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। तो इससे आपके प्लांट प्लांट हमेशा अच्छे बने रहेंगे। तो आपको मेरी वीडियो ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, ज़रा भी आपको लग, अच्छी लगी हो मेरी वीडियो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने मेरे को बहुत से लोगों ने मुझे अच्छे अच्छे कमेंट भी दिए हैं, जिससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिल रही है और इसी तरह मेरा सहयोग करते रहिए। बाय।